अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे khoya यानी mawa। मावे को आज हम बनाएंगे घर में, कम दूध में, ज़्यादा क्वांटिटी में, बिल्कुल दानेदार, सॉफ्ट और वाइट खोए को हम घर पर बनाएंगे। देखिए हमारा mawa कितना वाइट और सॉफ्ट दानेदार बना है। आज की मेरी रेसिपी आपको पसंद आई तो रेसिपी को लाइक करें, मेरा चैनल Hayat Kitchen को सब्सक्राइब करें, साथ ही होने वाले बेल बटन को ज़रूर, ताकि मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। चलिए mawa बनाना स्टार्ट करते हैं। mawa बनाने के लिए सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट काफ़ी है। मैंने यहाँ पर आधा लीटर पैकेट वाला दूध को लिया है और एक कप दूध पर जमी हुई मलाई को लिया है और दो टीस्पून मक्खन को लिया है। आपको, आप मक्खन की जगह घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मलाई को मैंने फ्रीज़र में स्टोर करके रखा हुआ था ताकि उसका टेस्ट ख़राब ना हो। मावे, mawa को आप घर पर बनाएंगे तो बाज़ार का मिलावट वाला मावे से भी आप बचेंगे और कम दाम में ज़्यादा क्वांटिटी में और शुद्ध मावे को आप बनाकर मिठाई में इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध को मैंने एक पैन में डालकर रखा हुआ है। दूध में हम पहले एक उबाल आने देंगे। दूध को उबालते समय फ्लेम को मीडियम रखेंगे। देखिए हमारे दूध में उबाल आ गया है। अब इसे हम ऐसे ही पंद्रह मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ेंगे। और साथ ही हम दूध पर जमी हुई मलाई और साइड में जो मलाई लगी होती है उसे खुरचते हुए दूध में मिलाते जाएंगे। इससे हमारा दूध बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाएगा। दूध को मैंने चलाते हुए बाजू में लगी हुई जो मलाई है खुरचते हुए मिलाते हुए पका लिया है पंद्रह मिनट के लिए। ये देखिए दूध हमारा रिड्यूस हो गया है, mawa बनने की कंसिस्टेंसी में आ रहा है। इस समय पर हम दूध को चलाना बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। इस समय पर दूध रिड्यूस होने के बाद दूध जलने का ख़तरा बहुत होता है। दूध जलने से मावे का टेस्ट ख़राब हो जाता है। अब और पाँच मिनट दूध को चलाते हुए पका लेंगे। दूध को मैंने और पाँच मिनट पका लिया है। अब हम दूध में डालेंगे मक्खन और दूध पर जमी हुई मलाई हमने ली थी उसे भी अब हम पैन में डाल लेंगे। मलाई और मक्खन को आप पहले भी दूध पतला रहते हुए भी मिला सकते हैं।
मावे को आप बिना मलाई के भी बना सकते हैं, इससे क्वांटिटी उतना ही कम हो। मलाई को भी हम मिलाते हुए और चलाते हुए पका लेंगे। mawa बनाना बहुत आसान है, सिर्फ एक ही सीक्रेट है इस रेसिपी की, सिर्फ चलाते रहना है, दूध को जलने नहीं देना है। दूध हमारा mawa बनने की कंसिस्टेंसी में आ गया है। दूध को मैंने 35 मिनट तक चलाते हुए पका लिया है। दूध का मॉइस्चर जो है पूरा ख़त्म हो गया है। देखिए कितना अच्छा दानेदार mawa बनकर तैयार है। फ्रेश मलाई जो हमने इस्तेमाल की की थी उससे बहुत सारा घी भी मावे में रिलीज़ हुआ है, आप देख सकते हैं। हमें इसी तरह का सॉफ्ट और वाइट mawa चाहिए, इसका कलर चेंज होने नहीं देंगे। अब फ्लेम को ऑफ करके mawa को ठंडा होने छोड़ेंगे। इस मावे से आप किमामी सेवैयाँ, शीर खुरमा, खीर और गुजिया, लड्डू, पेड़े बना सकते हैं।
आज की मेरी रेसिपी आपको पसंद आई तो रेसिपी को लाइक करें, मेरा चैनल Hayat Kitchen को सब्सक्राइब करें। हम फिर मिलेंगे फिर एक नई मज़ेदार सी आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।